अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान। आज हम आपको कमरकस, जो कि एक बहुत ही मुफीद जड़ी बूटी है, उसके बारे में बताने जाएंगे। कमरकस को आपने एक ग्राम लेना है। तीन केजी दूध में इस तरीके से मिक्स करें कि ये गाढ़ा हो जाए। गाढ़ा जब हो जाए तो आपने देसी घी टू टेबल स्पून्स मिक्स कर लेने हैं। अगर आपको देसी घी नहीं पसंद तो कोई भी घी आप टू टेबल स्पून्स या थ्री टेबल स्पून्स डाल के मिक्स कर लीजिए। इसके साथ साथ आपने तीन से चार अदद इलायची का पाउडर बना के उसको भी मिक्स कर लेना है। जब ये अच्छी तरीके से गाढ़ा हो जाएगा तो फिर इसके बाद बनेगी बर्फ़ी। साथ साथ आपको ये बताते चलें कि कमरकस खांसी और बलगम के लिए बहुत ही ज़्यादा मुफीद है। इसको खा लेने से आपको बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा। इसके अलावा पेट के कीड़ों का ख़ात्मा इससे होता है। शुगर के मरीज़ कमरकस के पत्ते इस्तेमाल करें, क्योंकि ये शुगर लेवल को कंट्रोल करके जिस्म में इंसुलिन की मिकदार को भी बढ़ने नहीं देता। अब ये गाढ़ा हो चुका है। इतना गाढ़ा कर लीजिए कि ताकि आसानी से इसकी बर्फ़ी बनाई जा सके। आपको ये भी बताएं कि जिस्म में कहीं भी दर्द हो तो आप बस कमरकस का इस्तेमाल करें और पाएं रिलीफ बआसानी। इससे पट्ठे भी मजबूत होंगे और आपकी सेहत भी बेहतर होगी, साथ ही आपकी हड्डियां भी मजबूत हो जाएंगी। तो लीजिए, कमरकस को इस्तेमाल करने का मीठा सा तरीका ये है कि इसकी बर्फ़ी बना ली जाए। जैसे कि आपने जब इसको गाढ़ा कर लिया तो इसे किसी ट्रे में आप इस तरीके से जो है वो रख लीजिए, ताकि बाद में आप आसानी से इसकी बर्फ़ी बना सकें। अब आप देखें कि ये सख्त सा होने लगा है तो आप इसको छुरी की मदद से बर्फ़ी नुमा काट लीजिए। लीजिए, अब मीठा भी शुगर नहीं बढ़ाएगा और आपका दर्द भी भाग जाएगा। एंजॉय कीजिए। Thank you for watching Haya Khan's World.